अगर अब अब तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज वीडियो के नीचे इस रेट किलर के बटन पर क्लिक करकर सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करनेक बाद इस बेल बटन पर जरू कलिक करें आज हमार साथ गुलेर पंचैत से चुक्त सागर सर आपके मन में समा सेवा की बात कहा से आई देखिए मैं कुछ समय पहले ही अपनी पढ़ा ही करके जब यहां पे आया है तो मैंसे देखगा की ढान इए ऐसके काउव कोषियक है KNOW है, कि अधे इस अधेवैक एक कोशिय कर सकते मैं जुमा条ब персонतिया, अगलिखों की यहां प्रस्तितिय को कीकाषिळग मैं मारी जो प्रस्तितिय आफा नहीं देखे सोخा की दिया मैंने में सब देखबक भात को चाहिए बहवी से पहले समाज सेवा मिसे ही थे और फिर राजनिति से जुड़े तो आपका भी कोई देखिए अभी तक तो सरफ मेरा ध्यान जुपुरे को पूरा समाज सेवा पे है राजनिति का तो मैं बदा निसकता लेकिन ये मैं सुनिश्चित करता हूं वह ये एड़ ये बंडी करोड़ों पैसे का प्रिष्टाचार का बाग के उपर आपने रोपल गाया था जी उसमें आई प्यच की ही अधर आप मैं को पूरी चीज संझाओं ये सारी सहीं में बहुत बड़ा लोह गुसा तक अन्याय हुआ दिपार्टमेंट की बहुत बड़ी लापरवाई थी अध पूरी पूरी स्कीम का पानी मिलना था लेकिन वो लोह को नहीं मिल पाया बड़ी दुभागे पूर बात है ये सारी की सारी मैंने खुद जाके जो ये साइट थी वहां भी जाकि मैंने सारी चीजे देखी हैं तो लोनो परकुलेशन बैल बनाए थी उसमें से एक में पूरी पूरी काद भरी हुए तो उसमें में पानी नहीं है उसके खुदा ही पूरी नहीं की गई है अभी मैं इस चीज को पूरा कर रहा हूं काम कर रहा हूं इस पर एक दूजरों में कुछ और चीजे निकल के सामने आएंगी मैं आपके मादिम से जरूर जन्ता तक पहुंचाऊ और अभी इसके खिलाफ जो लड़ाएगे यह बहुत लंबी है और लोगों का सहोग भी मिल रहा हूं इसको बिल्कुल अंतिम अंजाम तक इस पर हम लड़ेंगे आपके मादिम से बताना साहता हूं कि हम एक तिन ऐसा लाएंगे दिहरा में कि यहां से फ्रस्टाचार की जड़ें पिल फुल खतम कर देंगे काट कर देंगे यह जैसे सडके बनती है आपने सडकों को देखा है वो कुछ ही मतलब बनने के कुछ ही टाइम के बाद वो पानीयों के सडके ते कर देखा है। इस सडक को पर भी सब्सक्राइब थेकेदार को चाहिए थाच्यक्राइब को चाहिए कि पोड़ाया है या पर अफनल बनाम साप में सडक के किनारे घाजरे पनाए जाए है। जी मैं समझ गया आप क्या बताना चाहिए इसी को सिस्टम फेलियर हो यही सिस्टम फेलियर है यही मैं बता रहा हूँ आपको इसा जवाब आया है तो इसे ही में बहुत दुठागे पूर है अगर लोगों ने पानी चोग हो सड़क की तरफ छोड़ा है सबसे पहले विभा को पूर्ण को सुनिश्चित करना चाहिए कि वहां पर नालिया होनी चाहिए और नालिया हो तो इसाड़ को डमेज नहीं हुआ यही सारी चीजे जो है वो लीपा पूती विभाग करता आया है अभी तक जितने भी अधिकारी है विभाग है यही काम राया है कि बिल्कुल घट पूरे कपूरा चेह महिने के पानी से ढखा रहता है तो आप इसको अगर स्मसिफल मोटरी खराब हो रहता है तो आप इसको कैसे ठीक करेंगे जब यह बसात का पानी देगा तो उन्हें होता है कि हम इस पूल बनाएंगे जमीन से तो यह क्या है एक नेगलिजज़न्सी का आभिया है आपर से लोग अधिकारी आपकर अपर से लोगल ऐस में पानी है किसी चीज़ का कि अभी डर नहीं की डर मिखेंगा नी तैकार इस विरप कर यह करेंगे जसे लगता है कि इस ब्यवस्ता में आथिकारी का आंपस मे कुर में इस ताज मिल बहुत अच्छा बन जो आगो जन्ता को भूतना पड़ रहा है, अब कहीं न कहीं जन्ता को यूट के आली आना पड़ेगा और उन चीजों का जोद करना शुरू करना पड़ेगा जैसे आपने देखा है, आजकर जो स्कूल के बच्चे हैं, जैसे सुप्रीम कोट ने कुछ रूलिंग निकाली थी, कुछ लाज हैं कि जो एटीन एर्स से पीछे बच्चे हैं, उनको नसीली परदाफ नहीं दी जा सकते हैं, जैसे सिग्रेट बीडी, पर हमने जैसे अभी तक जैसे देखा है कि जितने भी ग्रेजुटिंग कोर्स्टीज हैं, जितने भी उनिवस्टीज में, सेंट्र गवर्मेंट नहीं थुरूल निकालाता है, कि उसमें ड्रग अभी उसका एक सजेक्ट लगाया जाएं, जब तक बच्चा ग्रेजुएट कर रहा है, जब तक किसी ग्रेजुएशन लेवल में पहुच गया है, तब तक तो वह ड्रग एडिक्ट बन चुका होता है, या वह ड्रग की आज़त पढ़ चुकी होती है, तो वह उसको मटाके वह प्यों नहीं उसको टैंथी लेवल में किया जाए, और आपने सरयाम देखा है कि यह जो अगर हम राम राजी की उमीद करते हैं तो यह आप निष्चित मानले कि राम राजी को कानून बनाने से नहीं आएगा, राम राजी तब तक नहीं आएगा, जब तक कानून में जन्टा की भागेदारी नहीं रहेगा, और कुछ दुकानदर हमारे आशपरोस नावालिक अगर आप ऐसा करने हैं तो हम अपी साप ऐसा करेंगे तो हम इसकी एक तो यह समाधान है इस चीज़ का, दूसरा कानून तो बनाई हुआ है लेकिन कानून ज्यादा रिजल्ट आपको देगा जब समाज की भाग्यारी उसमें रहेगी चोटा सा उधार मैं आपको देदू क्या मड़र के लिए कानून नहीं बनाई हुआ है, फांसी की सजाय है, सुप्रीम पनिश्मेंट है मड़र के लेकिन फिर भी मड़र हो रहे हैं तो सिर्फ कानून बनाने से समस्या का समाधान हो जाए इस ऐसा संभब नहीं है इस बेवास्ता में तो लोगों को भी भागिदारी दिखानी चाहिए मेरे ख्याल से और दूसरा जो आप बताबात करना है जो ड्रग अभ्यूस का सब्जेक्ट है जो बिल्कुल सही है, यह सब्जेक्ट आपका कही ना कहीं एर्थ और टैंथ के बीच में कहीं यहां से बच्चों को पढ़ना शुरू करना जाए है तो यह सब्टों से हम लोग नेक्ने एक हम सब को पताए कि कहा से बच्चा अपना स्मोकिज चुरू करता है कहा से बच्चा प्छों पर देखे तो इन सब चीजों हमें अपने आपने देखी है तो मुझे लगता है कि यह सब्जेक्स गश्चें गरंएंट को एर्थ और दि के बीच में बढ़ाना बचो को शुरू करदेने जाहिए हैं, कैसे कैसे यह इसके social side effects क्या है, इसके physical side effects क्या हैं वो बच्छों को हमें बताने पड़ेंगे सर एक कोछिन है, जैसे आजकर सदकों पे द्रुगटने हैं जादा हो रही है तो परशाषन की तरफ से उसके पर कोई कारभाई भी नहीं हो रही है तो इस बारे में आप पर फिर आप पर दो को मैं बढ़ी उता रहा हूं यही को पर दो को बढ़ा है मैं बताओ भी मेरी बेसिक लडाई जो है वो सिस्टम फेलियर के उपर ही है यह बिल्कुल अतना हमें दो जिन चीज़े है तो सड़को भी बहुन रहा है तो चाहिस पर लूड आ गया है तो यह फिल गबनमेंट का काम है क्यों उन चीजहों पर ठाए है दूसरा हमारा भीकाम हम बहुत सारा फिल्ष हमारे ज़्छs कोब बहुत सारा हमारे देटे आंकि बहुत सारे, थोंग मै कुछ दिन पहली indigenous. एक रहा हो और वाई के साथ बांबा था पहना नहीं था और भागे वज उसकी मृत्तियों हो गए तो थोड़ा सा अगर हम उन बच्चों को भी समापने में जाभू करें और इन सब एक कॉडिनेशन बना के काम करें वेवस्था में तो यहां से भी हमें इन चीजों को थोड़ा कंट्रोल करने में मल निल सकती है जैसा कि आपने देखा है आपने भी कहा कि जो रोड जो है वो उसमें बीच में घटे है जैसा रोड अगर बिल्कुल क्लेयर भी करते हैं तो आप जानते है कि उसमें नैचरली जो है स्पीड बढ़ जाएगी तो जैसे स्कूल एरिया है अभी स्पीड ब्रेकर जो हटा दिय तो जैसे हरिपूर स्कूल है वहाँ पर टाइलेट रही है तो वहाँ पर जो है लोग इस पीड आटमेटिक ही बढ़ जाएगी तो वह स्कूल एडिया में ऐसा विदाउट स्पीड ब्रेकर जो है वो जाना और स्पीड हाई में तो वहाँ पर ना पुलिस ने पर एक बारियर क्यों जोब अधरण दास कर रहें दिखें यह काम लोगों को नहीं है यह काम प्रशासन का काम है में सेसे इसमें देखेंगें, सब्सक्राइब गिसी सब्सक्राइब हमें, डिलिस देपाट्मेंटिस तुल रहो है कि अगही देखेंगें आपके वेयर बाता पाते हैं इन चीजों के लिए मैं भी अपने स्तर पे कोशिश करूँगा मेरे पास मेरे पास मैं अलालग से संस्थाओं में काम करता हूं तो मैं उन संस्थाओं से बात करूँगा है कि हम खुद आपने स्तर पे कुछ को जागुता भ्यान चाला है इस पुर्मान ले पे सबस्क्राइज है विए फी दोंष्ण कर देहरा के लिए उस बारे में आप कुछ है इस सबसे दुख़त जो हमारे देहरा के लिए इसवब था वह संद्र उड़िए को पीडा जितनी मैं मैंसूस कर सकता हूं शायद ही कोई कर सके मान बताओं कि अगर ये संडर इनी देहरा मे समय रहते बन गई होती, तो मुझे PhD करने के लिए कहीं और महीं जाना पड़ता, मैं भी घर का खाना खाके, अपने मा की हार का खाना खाके बड़े अच्छे से पढ़ाई कर सकता था, Central University पूरी का पूरा एक राजनीती में उलच कहीं, BJP और Congress की, BJP Commerce की राजनीती में उलच कह अब BJP की राजनीती में यह चीज जाता बजच कही है, अभी भी जो परस्थितियां जो हम देख रहे हैं कि कहीं, BJP Government ही नहीं चाहरी है, शायर कहीं से यह बाती भी नहीं चाहरी है, शायर कहीं से यह बाती भी नहीं चाहरी है, कि अभी Central University का शिला नयास हो, थोड़ा साम प अधिया लेबल की राजनीती जो हमारे नेता कर रहे है, मैं उसे नवेदन की यह ना करे है, और चल्द से चल्द इसका शिरा नयास है, शिरा नयास के बाद भी बड़ी दौड़ा है, शिरा नयास करने से यह अभी Central University देरा को नहीं मिल जाए भी, शिरा नयास के बाद की हमें वापिस रही इस University के लिए बड़ी दंबी लड़ाई है अभी और यह तोटल सिर्फ और सिर्फ आपका मान के चल्द हैं आपकी राजनीति जो लोग हैं हमारे उनकी असाफ़ता है सिर्फ क्यों राजनीति में जो है वो एजूकेशन सफर करती है अभी जो यहां के विदायक है मैंने उनसे भी दो तिन बार बार तलाब की थी तो उनको मैंने से एक Central Library के लिए बात की थी और जो पराने थे उनसे भी मैंने बात की थी तो उनको भी Central Library के लिए बोला था पर जो एजूकेशन सिस्टम है यह बहुत जरूरी है समाज के लिए एजूकेशन सिस्टम इस वेवस्ता जो मैं शिक्षा वेवस्ता है इससे बहतर तरीके से हम किसी मनुष्य का निर्मान नहीं का सकते है जितना बहतर तरीके से हम इस वेवस्ता से का सकते है अगर हम मान के चल तो इनकी शिक्षा अपने बच्चों को देंगे, ज्तनी अच्छा से अपने बच्चों उनको इनसानिक का पाट पढ़ाएं, समाजिक कषेतर का पाट पढ़ाएं। उतना ही फाइदा हमारे के अरिया को होगा और जब एक प्यक्ति का विकास होता है उसे एक समाज का विकास होता है और जब एक समाज का विकास होता है और प्रदेश का विकास होता है एक अच्छा देश बनता है तो ये चीज़े हमारे नेताओं को समझनी चाहिए कि शिक्षा बेवस्था जो हो हर समाज का हर देश का मूल है तो इस पर इंको काम करना चाहिए हम भी अलाव मादिमों से मैं कोशिश करूंगा कि इस मुद्ध को उठाया जाए कि देहरा में एक कुस्तकाले जो है केंदरी कि सुप्रीम कोट का हवाला देते हुए सरकारें बोल रही है कि आप यहां पे विजाई नहीं कर सकते हैं यह दुखत है सरकार को कोई रास्ता इसमें अपनाना चाहिए बहुत सारे लोग की रोजी रोटी का मावला है मैं कुद एक ऐसे परिवार से संबंध रखता हूं जि हम लोग बही हैं जिन्हों ने अपनी जमीने अपने घर पानी में डुबो दिये अपने खुच को अंधेरा ले लिया है कि जीवन में अंधेरा उतार लाए पूरे देश को उजाला देने के लिए तो यह दुखत है कि सरकारें इस चीज को नहीं समझ रही है और मुझे लग हम से परेगी चीज है कि क्यों यहां तो यह सरकार को सोचना चाहिए विजार करना चाहिए नहीं तो दिले दिले लोगों कर दभाब बढ़ता जाएगा और पिलकुल मैं बांब विस्तापित जो मैं उनके साथ हूँ और किसी भी हद तक हमें जाना पड़ेगा तो हम यह नहीं पहुंछता है, वह रिजल्ट तक नहीं पहुंचते हैं जी मैं आपका इशारा समझ रहा हूँ आप क्या है … कहां क्या बोल रहे हैं सब्सक्राव करें। कहीं ना कहीं आदमी आदमी कोशिश कर रहा है, इसर तो नहीं हो इसमे pięする फुल में वह दाव similar है अगर हम अपने पुराने समय से अपने पुराने समय करें तो इससे बहतल हुए हैं लोगों ने थोड़ा से समझा तो हैं कि अगर बिल्कुल सही है कि अगर वह मुद्दे उठाज़ चाहसे में छोड़ दें तो अपने फाइदा नहीं है हमें उंको निशकर्ज तक पहुंचाना ही रिजाना है एक मुट्य से रूसरे भी पर जाना वी रखता है फिर समय मुट्य से ह्वाय है चित्तरकला और अपने सहित्रकला तो अब में अब लगा है प्रदेश का सरखार ने उनकी अंदेखрал चित्थ के है फ्रंट पेज पर खबस चपी थी कि गुलेर मिनियचर पेंटिंग जो है वो बिटेन में आपकी लग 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 5 क्रोड की स्टार्टिंग प्राइज है निलामी का मुझे नहीं समझ आता कि मैं इसको अपना दुभागय बोलू और आपना सौभागय बोलू आप तैय करें कि मुझे क्या बोलना चाहिए इसको तो उस पेंटिंग को जो बिटेन का टूरिजम डिपार्टमेंट है जो में तूरिजम मिनिस्टर थे वह उस पेंटिंग को बैन क तो उसने बूला कि अब हमें ये स्टृड़ू करना है कि क्या इटली का वह पेंटर कभी गुलीर का नैसुप पेंटर कभी इटली गया या कभी गुलीर और रिटिली का कोई आपस में रिलेशन रहा, इस चीज़ को स्टेडी करने के लिए बिटे ने उस पेंटिंग की निलामी रुका दी, और एक तरफ हमारी नलाइक सरकारे हैं, जो अभी तब गुलेर को उसकी पहचान तक नहीं दिला पाई, मैं उस मिट्टी से संबंध रखत तो प्रदेश सकार को इसके उपर काम करना चाहिए, मुझे खुशी हुई पिछे से मैंने पढ़ा, हमारे माननी मुख्य मंत्री जी ने बताया है, कि वो हरिपूर को लेर है, एक बोर्ड का गठंग करने जा रहे हैं, ये स्वाकतियों के फैंसला है, अब देखते हैं, शाय असंखे रस्त जो है, वो कभी घूलते हैं, तो उसमें एक गुलेर के ये कभी थे, बहुत फेमस परशनल्टी है वो, चंदरधर गुलेरी, उनका यहां पर कोई मार्ग, मुझे जिन नहीं है, कोई उनकी मेमरेवल थिंग नहीं है, ये बड़ा-बड़ा दुभागे पोरन ह कि जिस मिट्टी ने इस देश को इतना बड़ा ला दिया, चंदरधर श्रमा उलेरी, लगु पथा कि वो सबसे पहले नायक हुए है, और उनका उने के गाउं में कोई आज सम्मारक नहीं है, कोई उनके नाम पर कोई ऐसा स्थल नहीं है, जहां पर लोग जा सकें, उनको के पास एक प्रदेश सरकार उनके नाम पे स्थर्फ एक राजय स्थरी उनका जवन दिवस मनाती है, वो भी कहीना कहीं खाना पूर्ती करते हुए ही नजर आता है, पड़ी मुश्कल से हमारे प्रयासों से एक बार हमने यहां के गुलेर में राजय स्थरी जन्ती गुलेरी में किया, कोई समारक नहीं है, गुलेर में यह दुखत है, मैंने बहुत पार अपने स्थर पर हमारे मुख्य मंतरी वीरबतर सिंग से मुलाकात की थी, उनसे भी हमने यह मुद्दा उढ़ाया थी कि आप इसका कुछ करें, हमारे कोई समारक नहीं पारक का निर्मार्ण करव कोई पुस्तका ले रहें, तो तब तो नहीं हुआ है, अब नए मुख्य मंतरी ने जैसे खुष्णा भी की है, मैंने आपको पहले ही बताया, जो आप मारा हारी पुलेर हरकेस डेवल्मेंट बोर्ड बनाने की, तो उसके तहट आप देखते हैं, चीज़े कितनी बदलती है मान्य मुख्य मंतरी से ही मैं निवेदन करता हूं कि गुलेर में जद कोई ऐसा समारक चंदरा श्रमा गुलेरी जी का, नैचुक जी का, विच्राजी का बना है